हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आपका हमारे स्टडी व्यू Education चैनल में। यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है या फिर आज आप हमारे चैनल से हमें पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हम हमारे चैनल के ऊपर Rajasthan high court से रिलेटेड जो अपडेट है लाते रहते हैं और जो नई नई डिक्टेशंस भी हैं वो भी अपडेट में चल रही है और एसएससी से रिलेटेड और high court, Rajasthan high court से रिलेटेड जो भी पूरा कोर्स है वो फ्री ऑफ कॉस्ट हम हमारे चैनल पर करवा रहे हैं। और भी हम रीजनिंग, जीके, मैथमेटिक्स, साइंस का और ज्योग्राफी का बाकी पूरा कोर्स है वो हमारे चैनल पे करवा रहे हैं। सभी कंपटीशन एग्ज़ाम की तैयारी है जो हम हमारे चैनल पर करवाते हैं। आज की जो dictation है वो मैं आपको 70 वर्ड पर मिनट की स्पीड से लिखवाऊंगी। dictation स्टार्ट होती है 5 सेकंड बाद। Ready start. इलाहाबाद उच्च न्यायालय के समक्ष विचारण के लिए यह प्रश्न था कि क्या उच्च न्यायालय अथवा जिला न्यायाधीश संहिता की धारा 2 के अंतर्गत कार्रवाई करते हुए एक अधीनस्थ न्यायालय में लंबित वाद को दूसरे अधीनस्थ न्यायालय को अंतरित करने की शक्ति रखता है, जिसके पास उस वाद का विचारण करने के लिए धन संबंधी न कि क्षेत्रीय अधिकारिता है। विराम। यद्यपि ठीक यही प्रश्न रामदास वाले मामले में था, फिर भी इलाहाबाद उच्च न्यायालय की खंड न्यायपीठ ने, जिसकी अध्यक्षता विद्वान मुख्य माननीय न्यायाधीश सुलेमान ने की थी, कोमा इस प्रश्न के गुणागुणों के आधार पर आवेदक की ओर से विद्वान अधिवक्ता द्वारा बल दी जाने वाली दलील को ध्यान में रखते हुए विनिश्चय का अनुसरण करते हुए यह मत अभिव्यक्त किया था कि और जिला न्यायाधीश को उस मत को ध्यान में रखने का निर्देश दिया था। विराम। यह प्रश्न इलाहाबाद उच्च न्यायालय की खंड न्यायपीठ के समक्ष किशोरी लाल बनाम बालकिशन वाले मामले में आया था, जिसकी अध्यक्षता विद्वान मुख्य न्यायाधीश द्वारा की गई थी। विराम। विद्वान मुख्य न्यायाधीश जो रामदास वाले मामले में न्यायाधीश वाजपेयी द्वारा दिए गए निर्णय से सहमत थे, यह मत अभिव्यक्त किया था, जिसके साथ अन्य माननीय न्यायाधीश केंदाल सहमत थे कि किसी उच्च न्यायालय या किसी जिला न्यायाधीश को किसी अधीनस्थ न्यायालय में लंबित मामले को एक दूसरे न्यायालय को अंतरिम करने का विकल्प है, जिसके पास उस वाद का विचारण करने की अधिकारिता है, चाहे उस समय उसके पास उसका विचारण करने की क्षेत्रीय अधिकारिता न हो। विराम। विद्वान मुख्य न्यायाधीश ने इस मत के समर्थन में कि रामदास वाले मामले में अभिव्यक्त किए गए मत जिससे माननीय न्यायाधीश सहमत हो गए थे, कोमा सही विधि अधिकथित नहीं की गई थी, कोमा यह कहा था। स्टॉप। स्टूडेंट्स के लिए एक बात और कि अभी जैसे हाल ही में चल रही है कि Rajasthan high court के अंदर जो dictation है वो leagal Dictation आएगी, तो देखिए स्टूडेंट्स कोई पता नहीं है कि अपने को वहाँ पर leagal Dictation ही मिलेगी। ये उन उन पे डिपेंड करता है कि वो कौन सा मैटर देंगे, leagal Dictation देंगे या फिर मिक्स देंगे, किस चीज़ पर आ जाना है। तो अपन ऐसे करें कि leagal Dictation और सिर्फ और सिर्फ उसी की प्रैक्टिस ना करें, मिला जुला प्रैक्टिस करें, कुछ leagal Dictation भी ज़्यादा लिख लें और दूसरे जो dictations है वो भी लिखने के पूरे पूरे प्रयास करें, अपने को वो भी लिखने आने चाहिए।
तो इसीलिए सभी प्रकार के dictation लिखेंगे तो आप हमारे स्टडी व्यू Education चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हम हमारे चैनल के ऊपर न्यू अपडेट के साथ नई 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 dictation सब वो लाते रहेंगे। Thank you, धन्यवाद।